हिमाचल में लोकसभा चुनाव के लिए टिकट फाइनल करने से पहले कांग्रेस ने रणनीति में बड़ा बदलाव किया है। शनिवार को दिल्ली में हुई हिमाचल कांग्रेस की कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक के बाद स्क्रीनिंग कमेटी की चर्चा में मंडी संसदीय सीट पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह की जगह वीरभद्र सिंह के पुत्र विक्रमादित्य सिंह का नाम आगे कर दिया गया है। विक्रमादित्य सिंह वर्तमान कांग्रेस सरकार में लोक निर्माण एवं शहरी विकास मंत्री हैं और पिछले लोकसभा उपचुनाव में माता प्रतिभा सिंह का चुनाव संभाल चुके हैं। कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हिमाचल कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला और संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल की उपस्थिति में हुई। इसमें मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री, कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह, कौल सिंह ठाकुर व रामलाल ठाकुर आदि शामिल हुए, जबकि विक्रमादित्य सिंह को भी विशेष तौर पर बुलाया गया था। कांग्रेस प्रभारी ने इसी बैठक में कहा कि पार्टी के सर्वे में विक्रमादित्य सिंह का नाम पहले नंबर पर है, इसलिए इन्हें ही चुनाव में उतरना चाहिए। सूत्र कहते हैं कि उनकी कंसेंट भी पहले से ही ले ली गई थी। इस तरह से मंडी सीट पर उनका एक तरह से अकेला नाम हो गया है। कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक के बाद स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष भगत चरणदास के साथ ही प्रभारी राजीव शुक्ला और अन्य नेताओं की चर्चा हुई। अब दिल्ली में सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की बैठक 10 अप्रैल को प्रस्तावित की गई है। इसलिए हिमाचल की संसदीय सीटों को लेकर प्रत्याशियों की पहली लिस्ट 10 या 11 अप्रैल को जारी हो सकती है। संभावना है कि शिमला को छोड़कर बाकी तीन सीटों के प्रत्याशी घोषित हो जाएँगे, जबकि विधानसभा के प्रत्याशियों के लिए पार्टी थोड़ा वक्त लेगी। मंडी सीट पर भाजपा द्वारा अभिनेत्री कंगना रनौत को प्रत्याशी बनाए जाने के बाद कांग्रेस पार्टी युवा वोटर पर फोकस करना चाहती है। यह भी एक वजह है कि विक्रमादित्य को प्रतिभा सिंह की बजाय मजबूत प्रत्याशी माना जा रहा है।
बैठक हुई है, किन नामों पर चर्चा हुई है और कब तक प्रत्याशियों के नामों की घोषणा हो जाएगी?
देखिए, ये सीईसी की मीटिंग नहीं थी। सीईसी तो अभी होनी है। ये कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग थी जिसमें हमारे वरिष्ठ नेताओं को भी बुलाया था। उनका भी व्यू लिया गया, उनका भी एक्सपीरियंस को देखते हुए उनका क्या कह रहे हैं, किसका नाम ले रहे हैं, कौन कैंडिडेट होना चाहिए, उस पर चर्चा हुई। और जैसा जैसा उन्होंने बताया अपने अपने क्षेत्र का फीडबैक दिया और जो कैंडिडेट बढ़िया से बढ़िया हमने फील्ड में उतारना है उस पर चर्चा हुई और हमने कुछ दो चार नाम लिख के उनको हर कॉन्स्टिट्यूंसी से फाइनल करके दिए हैं। उसमें हमारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, सीनियर वरिष्ठ नेता कौल सिंह जी और रामलाल जी, धनीराम शांडिल सभी उपस्थित थे। वेणुगोपाल जी ने ये मीटिंग कॉल की और उन्होंने भी फीडबैक लेना था कि हमारे कोऑर्डिनेशन कमेटी के मेंबर्स क्या कह रहे हैं, क्या बोल रहे हैं। उसको सुनते हुए ही उन्होंने अपना अब माइंड बनाना है कि किसको उन्होंने प्रत्याशी बनाना है।
मैम कब तक जो है नामों के पे जो है नाम जो है फाइनल हो जाएँगे इसको?
देखिए, ये बहुत ही जल्दी हमारी सीईसी की मीटिंग होने जा रही है, जिसकी मैं भी मेंबर हूँ, और उसमें हम सबको बुलाएँगे, मुख्यमंत्री भी होंगे, और अंततः एक ही नाम जाएगा उसमें, जो ये सर्वे भी करेंगे और जो उनको फीडबैक भी मिला है, उन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अब उन्होंने एक नाम पर आगे उसको भेजना है हाई कमांड तक। उस हाई कमांड, चाहे वो हमारे खड़गे जी है, सोनिया जी है, राहुल जी है, तो वो डिसाइड करेंगे कि कौन सबसे बेहतर कैंडिडेट है और किसको टिकट दिया जाए।
मैम चर्चा है कि मंडी से आपकी जगह विक्रमादित्य सिंह को कांग्रेस उतारने जा रही है, क्या ऐसा है?
देखिए, अभी तो फाइनल नहीं हुआ, फाइनल नहीं हुआ, चर्चा जरूर हुई इस पे और सभी का सुझाव था, बिकॉज एज फैक्टर तो है ही है। कंगना is a young girl, तो she must be thirty six thirty seven, और विक्रमादित्य भी चौंतीस साल के, तो ज़्यादा मतलब कंपटीशन में हो तो बराबर बराबर उम्र के हो, एनर्जेटिक हो, लोगों को प्रभावित करने वाला व्यक्ति चाहिए, जो अच्छा ओरेटर हो और अच्छा उसके साथ यूथ भी जुड़ता है, यूथ भी जुड़ता है और आइकॉन है वो यूथ का। सो ये सारे प्लस पॉइंट्स थे जिसकी वजह से सभी नेताओं ने ये सुझाव दिया। हालाँकि उनको ये पता है कि मैं सिटिंग मेंबर हूँ, मेरा टिकट काटना इतना आसान नहीं है, बट उन सभी का सुझाव था कि अगर हमारे लिए ये सीट मंडी की बहुत महत्वपूर्ण है जीतना, इसमें क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री जी का भी आशीर्वाद है बीजेपी के कैंडिडेट के लिए, और वो भी पूरी ताकत से इस इलेक्शन को लड़ने जा रहे हैं, तो इसमें हमारी तरफ से भी कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। जो हमें लगे कि सबसे बेस्ट कैंडिडेट है उसको ही हमें फील करना है।
कांगड़ा से मैम क्या आशा कुमारी के नाम पर भी चर्चा हुई है?
हाँ, हुई है, बिकॉज़ वो भी एक सीनियर लीडर है और अच्छा रुतबा रखती है, उनका भी काफ़ी अच्छा रेपुटेशन है अपने लोगों के बीच में, तो उस पर भी चर्चा हुई है, पर अभी वो नाम तय नहीं हुआ है। कुछ का सुझाव कुछ था, कुछ था, उन्होंने सभी ने नोट किया है, सभी ने देखा है कि आपने क्या-क्या सुझाव दिए हैं, तो उन्होंने भी सर्वे करवाए होंगे, सर्वे के मुताबिक वो भी जो जिसको सही समझेंगे उसको वो सीईसी की मीटिंग तक लेके जाएँगे और सीईसी इसको डिसाइड करेगी कि कौन प्रत्याशी होना चाहिए।
मैम, कांग्रेस हाईकमान से भी आपने मुलाकात की, सोनिया गांधी जी से भी मुलाकात की थी। आ, सरकार और संगठन में अभी तालमेल को और ज़्यादा मजबूत कैसे करेंगे?
देखिए, जो हमारी कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग हुई उसमें भी हमें यही आदेश दिया गया कि सभी मिलजुल कर चलेंगे, सभी कार्यकर्ताओं को आप कॉन्फिडेंस में लेंगे, सभी को आपने ये आश्वासन देना है कि अभी पाँच साल हमारी सरकार है, हमने जो वायदे किए हैं उनको भी पूरा करेंगे और सभी को अपने मतभेद भुलाकर फील्ड में ले जाएंगे, क्योंकि वर्कर ही है जिसके दम पर हम लोग जीत कर आते हैं। तो उन का मनोबल बढ़ाने की भी हमको आवश्यकता है और हमें विश्वास है कि जल्दी इन बातों का को स्टडी किया जाएगा और मेरे को लगता है तीन चार दिन में सीईसी की मीटिंग भी होने वाली है, उसमें फिर फाइनली डिसाइड होगा कि कौन कैंडिडेट होगा।
मैम, पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने आरोप लगाया है कि आपने और विक्रमादित्य सिंह ने जो कांग्रेस के एमएलए बागी हुए हैं उनको पहले उकसाया और अब आप लोग पलट गए हैं, पलटू राम की संज्ञा उन्होंने आपको दी है। तो इसको किस तरह से देखते हैं?
देखिए, वो क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं, वो उनकी सोच है, पर जहाँ तक हमारी बात है, वी आर नॉट, हम कोई बच्चे तो नहीं है कि कुछ किसी के हमारे बोलने पे कोई बात हमारी मानने लगेगा। उनका खुद सोच है, खुद समझ है, खुद जानते हैं। पहले भी राजेंद्र राणा जी बहुत बड़ा इलेक्शन जीत कर आए थे, सुधीर जी भी मंत्री रहे, चार बार एमएलए रहे, उनका भी एक्सपीरियंस है, उनकी भी कुछ एक्सपेक्टेशंस थी सरकार से, जो कि हम बार बार आवाज़ उठाते रहे और अगर सरकार उसको तवज्जो देती तो मुझे नहीं लगता कि ये स्थिति पैदा होनी थी। पर इसमें उकसाने वाली बात कोई नहीं है। ठीक है, विक्रमादित्य को हाईकमांड नहीं, हमारी हाईकमांड नहीं कहा था कि आप जाकर उनको मनाने का काम करो, तो वो उनके आदेश के मुताबिक, बल्कि हुड्डा जी उसमें थे, हमारे छत्तीसगढ़ के सीएम थे और डीके शिव कुमार जी थे, सभी ने उनको कहा कि विक्रमादित्य आप जाओ, उनसे बातचीत करो और ये अगर संभव है तो उनको वापस लाने का प्रयास करो।
मैम, मुख्यमंत्री जिस तरह के बयान दे रहे हैं उसे लेकर सुधीर शर्मा और राजेंद्र राणा ने मानहानि का नोटिस भी उनको भेजा है।
ठीक है, वो अब क्या उनको लगा बुरा और क्यों वो उन्होंने किया, अब उनकी सोच है, मैं तो उस पर क्या टिप्पणी कर सकती हूँ।
नेता प्रतिपक्ष ने यहाँ पर जो मैनिफेस्टो कांग्रेस का जारी हुआ है उस पर सवाल उठाए हैं, कहा है कि ये झूठ का पुलिंदा है। पहले दस गारंटियों का यह मैनिफेस्टो दिया विधानसभा में, अब ये यहाँ पर झूठ का पुलिंदा जनता के सामने।
देखिए, ऐसा तो नहीं है कि वो जो मैनिफेस्टो हुआ है एक साल में ही पूरा हो जाए। हमको उसमें आ, मिला है, हमने ओपीएस लागू किया है, महिलाओं को पैसे देने की जो पंद्रह सौ महीने की बात की थी उसको हमने लाहौल स्पीति से लागू किया है। मुख्यमंत्री स्वयं गए थे, उन्होंने स्वयं इसकी घोषणा की है। उसके अलावा भी जो हमने गाँव में हमारी महिलाएँ रहते हैं जिनका आ, मतलब वो परिवार का पालन पोषण गाय रख के करते हैं, वो भी चाहते थे कि हमारे दूध के रेट बढ़े तो वो दूध के रेट भी बढ़ाए गए, सरकार ने वो भी किया। और धीरे धीरे जो बाकी प्रोमिसेस है वो भी सरकार पाँच साल के अंदर पूरा करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
तो क्या माने मैम मंडी लोकसभा सीट से जो है विक्रम सिंह के नाम पर सहमति बन जाएगी, वही इस बार चुनाव लड़ेंगे या आप ही लड़ेंगे?
क्योंकि एक बार फिर यहीं पर हॉली लॉज पर सबकी निगाहें टिकी हैं।
वो तो है, वो तो है। मैं आपको इसका कारण भी बता दूं कि ये बहुत लंबे अरसे तक हमारे फैमिली के लोग इसमें लड़ते रहे, चाहे वीरभद्र सिंह जी थे, चाहे मैं रही तीन बार, और उसी तरह से अगर लोगों की निगाहें टिकी है और आशा है तो इस परिवार से ही है। इसीलिए वो बार बार उन्होंने ये चुना कि अगर सहमति बनती है तो हम इनको भी अपना कैंडिडेट बना सकते हैं। तो उस पर अब चार तारीख को फिर चर्चा होगी और जब एक दफ़ा हाईकमांड उसको टिक कर देगी तो मुझे लगता है कि जैसा वो ठीक समझेंगे वो कैंडिडेट्स का नाम अनाउंस कर देंगे।
क्या अगली बैठक में सभी प्रत्याशियों के नाम अनाउंस हो जाएंगे मैम?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बिकॉज़ सभी की ये डिमांड भी थी कि जल्दी होना चाहिए, डोंट डिले, हमारे पास टाइम बहुत कम रह गया है। पर सिंस लास्ट फेज़ में हमारा इलेक्शन, तो इस बात को देखते हुए भी हमने थोड़ा टाइम लिया सोचने का, समझने का, और अनाउंस करने से पहले सारी बातों पर गहन विचार किया गया। अब जल्दी उस पर स्टडी किया जाएगा और वो नामों को हम तय करेंगे।
संगठन से भी कोई हो सकता है इस बार चुनाव मैदान में?
कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
संगठन संगठन से भी किसी को उतार सकते हैं कार्यकर्ता कोई ऐसा हो।
हो सकता है, क्यों नहीं। हम तो चाहते हैं कि पार्टी के संगठन को लोगों को भी मौका मिले, वो भी कई वर्षों से पार्टी की सेवा कर रहे हैं और आने वाले वक्त में भी अगर मौका मिलता है तो उनको भी आगे लाने की आवश्यकता है।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।